ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे हैं, मीठे बच्चे, देही अभिमानी बनकर सेवा करो तो हर कदम पर सफलता मिलती रहेगी। ये बाबा कहता है, देही अभिमानी बनकर सेवा करो तो हर कदम में सफलता मिलती रहेगी। देही अभिमानी मतलब मैं आत्मा हूँ, किसी से लगाव, झुकाव, टकराव, अभाव, कोई फीलिंग नहीं, कोई फीलिंग नहीं, बस मैं आत्मा हूँ। इस भाव से, निस्वार्थ भावना से, निर्वैर भावना से, निरसंकल्प भावना से कि मैं आत्मा हूँ और रहम दिल हूँ, तो ये सेवा में सफलता मिलता रहेगा। हम लोग अगर कोई डर से, कोई वैर से या किसी कारण से छोड़ देते हैं, ये आत्मा ऐसे बोलेगी, ये आत्मा ऐसे करेगी, सेवा छोड़ देते हैं, तो वो भी एक क्या हुआ, हम बंध गए, बाबा को किनारा कर दिए। तो इसीलिए बाबा कहता है कि देही अभिमानी बनकर सेवा करो तो हर कदम में सफलता मिलती रहेगी। प्रश्न है, किस स्मृति में रहो तो देह अभिमान नहीं आएगा? किस स्मृति में रहो तो देह अभिमान नहीं आएगा? उत्तर है, सदा स्मृति रहे कि हम गॉडली सर्वेंट हैं। हम किसके सर्वेंट हैं? भगवान के अभी सेवाधारी बच्चे बने हैं ना, तो सर्वेंट को कभी भी देह अभिमान तो नहीं आ सकता। कैसे हम करेंगे, इसमें मेरा कम हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बाप का काम है बाप जाने, मेरा कर्म है इतना काम कर देना। गॉडली सर्वेंट है ना, तो जैसे सरकारी नौकर होता है, जाकर अपना ड्यूटी पूरा कर दिया, अपना काम कर दिया, और उसके बाद उसका फायदा है नुकसान वो देखेगा ना, सरकार समझेगी। उसी तरह यहाँ बाबा समझेगा क्या होगा, लेकिन मेरा एक्यूरेसी होना चाहिए हर कर्म में। तो बाबा कहता है सर्वेंट को कभी भी देह अभिमान नहीं आ सकता है कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये आएगा सर्वेंट को। वो जा रहा, कितना भी बड़ा घर हो, वो जा रहा झाड़ू पोछा करने के लिए ना, तो उसके अंदर ये नहीं आएगा कि ये घर मेरा है, वो केवल अपना सेवा करेगा। उसी तरह अभी हम लोगों को भी ना यही देखना है कि मेरा कुछ भी नहीं है, हम सिर्फ सेवाधारी, चाहे लौकिक में रहे चाहे अलौकिक में रहे, सिर्फ सेवाधारी हैं। तो जितना जितना योग में रहेंगे उतना देह अभिमान टूटता चला जाएगा। देह अभिमान ही है ना, ये मेरा है। जैसे कहीं जा रहे हैं परिवार को, बाबा आपके भरोसे हम, एक बहन आज बोली कि बाबा हम आपके भरोसे इस परिवार को छोड़ के जा रहे हैं। अब आपके भरोसे छोड़ के जा रहे हैं, इसका मतलब समझिए कि कहीं मेरापन है कि आपके भरोसे बोलना पड़ा, मतलब बाबा का नहीं है, आपका है।
हमको बोलने का जरूरत ही क्यों पड़ा? बाबा अब आपका परिवार आप जानो, हमको कोई मतलब नहीं है। मेरा सेवा यहाँ है, यहाँ जा रहे, वहाँ सेवा रहेगा वहाँ जाएँगे, जहाँ आप ले जाओगे, मेरा कोई ये नहीं है, उसमें आसक्ति। तो बोलने शब्द में भी देखिए, हम लोग भावना से ही बोलते हैं कोई भी चीज़, लेकिन क्या होता है कि भावना में कुछ ना कुछ मिक्सअप देह अभिमान का रहता है, और यही देह अभिमान हार की ओर ले जाता है, डिटैच होने नहीं देता है, चिंता लगा रहता है। तो बाबा कहता है जितना योग युक्त रहेंगे, मतलब आत्मिक स्वरूप में रहेंगे, परमात्मा को याद करेंगे, हमारा देह अभिमान टूटता चला जाएगा। आज दूसरा प्रश्न है, देह अभिमानियों को ड्रामा अनुसार कौन सा दंड मिल जाता है? देह अभिमानियों को, जो देह अभिमान में है, उनको कौन सा दंड मिलता है? उत्तर, उनकी बुद्धि में ये ज्ञान बैठता ही नहीं। बहुत बच्चे बोलते चाहे जितना भी ज्ञान आप सुना लो, मेरी बुद्धि में कुछ नहीं बैठ रहा, ऐसे कैसे हो सकता है, नहीं बैठेगा? अच्छा, हम आपको बता रहे कि हम आत्मा हैं, किसको नहीं पता चलेगा कि आत्मा है, ये देह नहीं। फिर ये बोल दे कि ये देहधारी आज हैं कल चले जाएँगे, शरीर छोड़ेंगे तो क्या आपके साथ रहेंगे, क्या ये ज्ञान नहीं बैठेगा? वो परम पिता हमारा पिता है, ये ज्ञान नहीं बैठा, लेकिन जानबूझ के लोग करते ऐसे। क्यों करते? ताकि मेरा विकार ना छूटे। काम विकार उनसे छूटता ही नहीं है, लोभ छूटता नहीं है, झूठ बोलना छूटता नहीं है, तो वो कैसे बोल देते डायरेक्ट कि हमसे ये नहीं हो पाएगा, हमको ज्ञान ही नहीं समझ में आ रहा। तो बाबा कहता है ये दंड है कि उनके अंदर में ज्ञान नहीं बैठेगा, क्योंकि वो झूठ का सहारा ले रहे हैं। साहूकार लोगों में धन के कारण देह अभिमान रहता है, इसीलिए वह इस ज्ञान को समझ नहीं सकती हैं। यह भी उनको दंड ही है कि भगवान का ज्ञान उनको नहीं समझ में आएगा। और वो अभी कल भी बाबा बोला ना कि चाहे हम तो रंक को राजा, राजा को रंक बना सकते हैं, बनाता बाबा नहीं है, बाबा ये चेतावनी देता है। तो बाबा कहता है ये दंड है कि जो अपने आप को साहूकार समझ रहे वो गरीब बन जाएँगे। जो सोच रहा ना हम इतने धनवान हैं या हम पूरे परिवार को लेके चल रहे हैं, यही अभिमान उनको सब चीज से अलग कर देगा। तो गरीब सहज समझ लेते, जो हर तरह से गरीब है, जो मेरे पास कुछ नहीं बाबा, ना धन है ना परिवार है ना कुछ भी नहीं, केवल तुम हो मेरे पास। उसका देखिए स्थिति आगे बढ़ जाएगा। ओम शांति। रूहानी बाप ब्रह्मा द्वारा राय दे रहे हैं, याद करो तो ये बनोगे। ब्रह्मा द्वारा राय दे रहे हैं कि तुम याद करो किसको? अपने लक्ष्य को, अपने बाबा को, अपने स्वरूप को, ये तीन चीज को हमेशा याद रखना है, तो तुम ये बनोगे। सतो प्रधान बन अपनी पैराडाइज यानी स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करोगे। यह सिर्फ तुमको नहीं कहते, परंतु यह आवाज सारे भारत बल्कि विलायत में भी जाएगा सबके पास। ये आवाज अभी तो सबके पास जा रहा ना। बहुतों को साक्षात्कार भी होगा। किसका साक्षात्कार होना चाहिए? वह भी बुद्धि से काम लेना है। किसका साक्षात्कार हो? देवी देवताओं का। किसका साक्षात्कार हो?
हाँ, अपनी स्थिति का साक्षात्कार हो कि मेरे अंदर क्या क्या कमियाँ हैं। तो ब्रह्मा बाप द्वारा साक्षात्कार करा कर कहते हैं, प्रिंस बनना है तो जाओ ब्रह्मा और ब्राह्मणों के पास जाओ, ब्राह्मणों के पास जाओ। यूरोप वासी भी इनको समझना चाहते हैं। भारत पैराडाइज यानी स्वर्ग था, किसका राज्य था यह पूरा कोई जानता नहीं। भारत ही स्वर्ग था, हेवन था। अभी तुम सबको समझा रहे हो। यह सहज राजयोग है जिससे भारत स्वर्ग अथवा हेवन बन जाता। सहज राजयोग है ना। अगर जिस दिन हम संतुष्टता को धारण कर लिए, जिस दिन हम स्वराज अधिकारी बन गए, उस दिन दुखी होने का कोई सवाल ही नहीं। तुरंत मालिक सो बालक, बालक सो मालिक की स्थिति आ जाती है। तो विलायत वालों को फिर भी बुद्धि कुछ अच्छी है। अब देखिए जो बूढ़े हैं उसका स्थिति एकदम खराब होगा, लेकिन जो युवा है उसकी स्थिति ज़्यादा अच्छी होगी, क्योंकि वो अभी नया नया पक्का संस्कार बन जाता है, कोई भी गलत संस्कार भी। तो इसीलिए बाबा कहता है कि भारत वाले वाले सबसे बूढ़े हो चुके आत्मा रूप में, और विलायत वाले अभी कम हुए हैं, तो उनका बुद्धि अच्छा है, तो वो झट समझेंगे। तो अब सर्विसेबल बच्चों को क्या करना चाहिए, उन्हों को ही डायरेक्शन देने पड़ते हैं, उन्हों को ही डायरेक्शन देने पड़ते हैं जो सर्विसेबल है, जो जाकर सेवा कर सकते हैं कि आप भी आत्मा समझकर बाबा को याद करो, तो खुद आत्मा समझेंगे तब तो उसको बाबा बोलेगा। तो बच्चों को प्राचीन राजयोग सिखाना है। तुम्हारे पास म्यूजियम, प्रदर्शनी आदि में बहुत आते हैं, ओपिनियन भी लिखते हैं अपना अपना कि यह बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, परंतु खुद नहीं समझते हैं। बहुत ऐसे हैं वीआईपी लोग जो बोलेंगे कि बहुत अच्छा ब्रह्मा कुमारियाँ काम कर रही है, लेकिन बोलेंगे मुझे आने का फुर्सत नहीं। तो थोड़ा कुछ टच होता है तो फिर आते हैं। फिर भी गरीब अपना अच्छा भाग्य बनाएँगे और समझने का भी पुरुषार्थ करेंगे। जो गरीब बन चुके मेरा कुछ भी नहीं, वो ठीक समझेंगे। और जिसको अभी भी घमंड है ना कि हम बहुत कुछ कर रहे हैं, मेरे पास तो सब कुछ है, वो नहीं आ पाएँगे। और उसका जब तक खत्म नहीं होगा सारा देहभान, वो ज्ञान में आ ही नहीं सकता है। तो साहूकारों को तो पुरुषार्थ करना नहीं है, देह अभिमान बहुत होता है। तो ड्रामा अनुसार जैसे बाबा ने दंड दे दिया है कि उनको समझ में नहीं आएगा जो साहूकार रहेंगे, फिर भी उन द्वारा आवाज कराना पड़ता है। बाबा भी बोलता है कि अगर बड़े लोग आते हैं और वो लोग सुनते हैं कि अरे ये भी जुड़ा हुआ है, तो उनसे आवाज निकलता है कि हर तरह के लोग। तो इसमें ये नहीं सोचना है, गरीब ये ना सोचे कि बहनें तो वीआईपी को ज़्यादा मान देती है, ऐसा नहीं। बाबा मान दिया हम सबको, अब हम लोगों को उनका मान देकर सबको आगे बढ़ाना है। तो विलायत वाले तो यह नॉलेज चाहते हैं, सुनकर बहुत खुश हो जाएं। गवर्नमेंट के पास ऑफिसर्स पिछाड़ी कितनी मेहनत करती हैं, परंतु उन्हें फुर्सत ही नहीं। उन्हों को तो घर बैठे साक्षात्कार भी हो जाए तो भी बुद्धि में नहीं आएगा, साक्षात्कार भी हो जाएगा तो तो भी बोलेंगे फुर्सत नहीं है, अच्छा ठीक है मन में याद कर लेंगे, मतलब बहाना बहुत तरह का दे देंगे, क्योंकि उनके ऊपर माया का आवरण चढ़ा हुआ है कि हमें तो इतना अच्छा पोस्ट मिला, यहाँ तो छोड़ के चले जाएंगे तो कम हो जाएगा। तो बच्चों को बाबा राय देते, ओपिनियन अच्छी अच्छी इकट्ठी करके उनका एक अच्छा किताब बनावे। बना है, एक किताब है ना, ब्रह्मा बाबा के समय ही बना था। राय दे सकते, सबको दिखा सकते, फोटो भी खिंचवाते थे बाबा सबके साथ। क्यों? क्योंकि लोग देखे तो कम से कम कि देखो हर तरह के लोग यहाँ समझने के लिए आ रहे हैं, देखो कितना सबको ये अच्छा लगता है। विलायत वाले व भारतवासी भी सहज राजयोग जानना चाहते हैं। स्वर्ग के देवी देवताओं की रजाई जो सहज राजयोग से भारत को प्राप्त होती है, तो क्यों ना ये म्यूजियम गवर्नमेंट हाउस के अंदर लगा दे। उसमें बाबा राय दिया था, जहाँ कॉन्फ्रेंस आदि होती रहती है तो वहाँ पर म्यूजियम बना दिया जाए। यह ख्यालात बच्चों को चलना चाहिए कि कहाँ कैसे सेवा किया जाए। अभी टाइम लगेगा, इतनी जल्दी नर्म बुद्धि तो नहीं होगी, नर्म इतना जल्दी तो होगा नहीं। गोदरेज का जो ताला बुद्धि को लगा हुआ है, सबसे मजबूत ताला उसमें बोला जाता था गोदरेज का, तो गोदरेज बाबा बोल रहा है कि एकदम बुद्धि का ताला ही बंद कर दिए, भगवान को जानने का जो बुद्धि था वो एकदम बंद कर दिया है माया। तो अभी आवाज निकले तो रेवोल्यूशन हो जाए, क्रांति आ जाएगी, मतलब पूरा विरोध हो जाएगा, इसलिए अचानक नहीं निकले, धीरे धीरे बाबा पहले अपने बच्चों को तैयार किया। आज कितने ब्रह्मा कुमार कुमारी तैयार हो गए। तो हाँ, होना जरूर है, ये वरदान बाबा दे रहा, होना तो जरूर है, तो हो रहा है ना। आज जो बच्चे एक बार जुड़ गए, थोड़ा देर के लिए बाहर जाते फिर लौट के आते हैं ना, क्यों? क्योंकि यहाँ ही हटी है, यहीं आना है। तो ये भी वो प्रेरणा दे रहे हैं जो छोड़ कर गए और फिर वापस आए, तो वो भी एक प्रेरणा दी हम लोगों को कि देखो हम लोग छोड़ कर गए और फिर यहीं आना पड़ा, तो हम लोग छोड़ कर जाएंगे अब दोबारा। तो वो लोग भी क्या किए, अच्छा किए ना। तो और देखिए बहुत बच्चे होते हैं ना कि रीस रेस नहीं करते हैं, रीस में सेवा करते हैं। अच्छा, रीस में भी सेवा करते हैं तो कल्याणकारी है कि अकल्याणकारी? वो भी कल्याणकारी है, क्योंकि रीस में ही सही सेवा तो कर रहे हैं ना। बहुत अच्छा बात है, बाबा का काम चल रहा है, बाबा रमजबाज है ना, तो सब तरह का सेवा हो रहा है, इसलिए हर चीज में कल्याण देखना है। तो बोलो, होना तो जरूर है। बोलो, गवर्नमेंट हाउस में भी म्यूजियम हो तो बहुत फॉरेनर्स भी आकर देखें, विजय तो बच्चों की जरूर होनी है। तो ख्यालात चलने चाहिए, कैसे सेवा किया जाए, क्या किया जाए, ये सब ख्यालात चलना चाहिए। 24 घंटे यही इसी पे चिंतन चलना चाहिए, हमें और क्या कर लेना, समय नहीं है, समय नहीं है अपना राज स्थापन करने का। तो देही अभिमानी को ही ऐसे ऐसे ख्याल आएंगे कि क्या करना चाहिए, नहीं तो क्या करेंगे, देह अभिमान में फंसे रह जाएंगे। मेरा बच्चा, मेरा परिवार, मेरा पति, मेरा घर, यही सब में फंसे रह जाएंगे। तो जो विचारों को मालूम पड़े और बाप से वर्षा लेवे, उसका ख्यालात चलेगा।
तो हम लिखते भी हैं, बिगर कोई खर्चा, बिगर कोई खर्चा। जो अच्छे अच्छे बच्चे वो आते हैं, राय देते हैं, बिगर कोई खर्चा कि हम लोग कितना बड़ा भाग्य ले रहे हैं। तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ओपनिंग करने आते हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट भी आएँगे, क्योंकि उन्हों को भी जाकर बताएँगे ये तो वंडरफुल नॉलेज है। अभी तो सब जुड़े हुए, द्रौपदी मुर्मू जी जुड़ी हुई हैं, मोदी जी जुड़े हुए हैं, सब कोई जुड़ रहा है, कितने लोग, नेता लोग, सभी लोग आ रहे हैं। तो सच्ची शांति तो ऐसे स्थापन होनी है, जचता है, समझानी भी जचने की है ना, आज नहीं जचेगी कल जरूर जचेगी, लेकिन अपना काम है समझानी देते रहना। कोई नहीं समझा, चलो ठीक है, आज उसका बुद्धि में कोई टेंशन का बीज होगा जिसके कारण अच्छा बीज वो ग्रहण नहीं किया, कल को हम और अच्छा ज्ञान देते रहे देते रहे, एक ना एक दिन उसको टच करें, चलो देख कर ही आते हैं क्या है यहाँ। तो बाबा कहते रहते बड़े बड़े आदमियों के पास जाओ, आगे चलकर वो भी जरूर समझेंगे। मनुष्यों की बुद्धि तमो प्रधान है, इसीलिए उल्टे काम करते रहते हैं, दिन प्रतिदिन और ही तमो प्रधान बनते जा रहे हैं, और ही तमो प्रधान सोच रहे हैं। बहुत ऐसे बच्चे अहंकार में हैं, हम सोचते हैं कि हम कर लेंगे तो कर लेंगे, हो जाएगा काम माया के राज्य में। अभी माया एकदम लास्ट वार कर रही है और इतना सबको कमजोर करने की कोशिश कर रही है कि बाबा में आए ही ना, और बाबा अपना काम कर रहा खींचने का। तो तुम समझाने की कोशिश करते रहो, छोड़ना नहीं है किसी को भी कि यह विकारी धंधा बंद करो। कौन सा विकारी धंधा है? गलत ढंग से कोई भी धंधा करना। तो अपनी उन्नति करो। बाप आए हैं पवित्र देवता बनाने, आखिर वह दिन भी आएगा जो गवर्नमेंट हाउस में भी म्यूजियम होगा। तो खुला था लखनऊ की कहाँ पर म्यूजियम खुला था। बोलो, खर्चा तो हम अपना करते हैं, खर्चा मांगने वाले हम लोग नहीं हैं कि आप दो खर्चा तब हम म्यूजियम खोलेंगे। हम बाबा के बच्चे क्या करते हैं, अपना ही कना कना लगाकर म्यूजियम खोलते हैं, प्रदर्शनी सेवा करते हैं, मांगते तो नहीं है बाहर वालों से। जैसे कि बाहर में दुर्गा पूजा होता है या कुछ भी होता है तो लोग चंदा काटते हैं सबसे, लेकिन यहाँ पर चंदा काटते हैं क्या? यहाँ तो आपस में हम सब भाई बहनें ही जुगाड़ करते हैं। तो हम अपना खर्चा करते हैं, गवर्नमेंट को कभी पैसा नहीं देगी, गवर्नमेंट तो देगी नहीं पैसा इस चीज़ के लिए। तुम बच्चे कहोगे हम अपने खर्चे से हर एक गवर्नमेंट हाउस में म्यूजियम लगा सकते हैं। तो और देखिए, हम अपने खर्चे में थोड़ा थोड़ा अगर सबको देते हैं तो कितना बड़ा कार्य हो जाता है, किसी को पता भी नहीं चला। और आ, हम जो देते हैं ना उनका भी कमी नहीं होता है, ये भी तय है।
तो एक बड़े गवर्नमेंट हाउस में हो जाए तो सब में हो जाए, समझाने वाला भी जरूर चाहिए, लेकिन तीखा। अब ऐसे ऐसे लोग आएंगे तो उनको समझाने वाला भी तो नॉलेजफुल होना चाहिए। उनको कहेंगे टाइम मुकर्रर करो जो आकर हम रास्ता बतावें। उनको बोलेंगे कि इतना टाइम हमको दीजिए, हम लोग आकर आपको ज्ञान देंगे। बिगर कौड़ी खर्चा जीवन बनाने का रास्ता बता देंगे। सबको बोलना है कि आपका कोई खर्चा नहीं, आपको कुछ देना नहीं है, लेकिन आपके जीवन में जो टेंशन का चल रहा है पीरियड, वो खत्म हो जाएगा। तो यह आगे होने का है, परंतु बाप बच्चों द्वारा ही बताते हैं। अच्छे अच्छे बच्चे जो अपने को महावीर समझते हैं उनको ही माया ज़्यादा पकड़ती है। जो समझते हैं कि हम बहुत महावीर हैं, माया उसको पकड़ लेती है। बाहर में भी देखिए, जो समझता है कि हम बहुत बहुत टाइट है, हम बहुत अच्छे हैं, तो लोहा जितना टाइट होता उतना ही उसको मोल्ड करना आसान होता है, गर्म करके मोल्ड कर देना है। तो बाबा कहता है, और सोना देखिए एकदम सॉफ्ट होता है, तो हमें महावीर बनना है, सॉफ्ट वाला सोना बनना है। बड़ी ऊंची मंजिल है, बड़ी खबरदारी रखनी है कि देखिए कभी-कभी पेड़ है ना तूफान के आगे झुक जाता है ना तो टूटने से बच जाता है, लेकिन अगर टाइट रहे तो जड़ सही उखाड़ के फेंक दिया जाता है। तो इसीलिए मोल्ड होने का भी ताकत गोल्ड में होता है। बॉक्सिंग कम नहीं है, बॉक्सिंग तो माया की बहुत होगी, आपको झुककर झुकाना है, बहुत प्यार से झुकाना है। शुरुआत में तो लोग बहुत बड़ी बड़ी गालियां देंगे, लेकिन अगर आप झुके हैं तो वो भी रहम दिल बन जाएगा। लेकिन उसके लिए हमें तैयार रहना होगा। बड़े से बड़ी बॉक्सिंग है, रावण को जीतने का युद्ध का मैदान है। थोड़ा भी देह अभिमान ना आए, मैं क्या ऐसी सेवा करता हूँ, मैं ये करता हूँ, ये नहीं आए। कराने वाला कौन? बाबा करा रहा है, हम तो निमित्त मात्र हैं, हम लोग तो खुद फंसे हुए थे, बाबा आज करवा रहा है, तो हम तो गॉडली सर्वेंट है, हमको पैगाम देना ही है। इसमें गुप्त मेहनत बहुत है। गुप्त मेहनत क्या करना है? हाँ, अपने को आत्मा समझने का पुरुषार्थ करना है। तुम ज्ञान और योग बल से अपने को समझाते हो। क्या समझाते हैं अपने आप को? ना इस शरीर से लगाव रखना है, ना देहधारियों से लगाव रखना है, ना दुनिया के आकर्षणों में जाना है। तो अपने आप को समझाते ना, योग लगाते परमात्मा से। तो इसमें गुप्त रहकर विचार सागर मंथन करते रहो तो नशा चढ़ जाएगा कि बस हमें करना है, करना है। ऐसे प्यार से समझाएंगे। बेहद के बाप का वर्षा हर कल्प भारतवासियों को मिलता है। पाँच हजार वर्ष पहले इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था। अभी तो कहा जाता है वैश्यालय है। लोग वैश्यालय में जाते हैं, फिर बोलते हैं कि हम तो मंदिर जा रहे हैं पूजा करने के लिए, तो उसके पहले तो आप गंदे हो गए।
तो इसीलिए बाबा कहता है कि अगर सतयुग है शिवालय, वहाँ जाना है तो तुम्हें बाबा की श्रीमत अनुसार चलना होगा। वह है शिव बाबा की स्थापना, ये रावण की स्थापना वैश्यालय है, इसमें फंसना नहीं है। अगर हम मन बुद्धि से भी ठीक है, विकारों में नहीं जा रहे, लेकिन अगर मन बुद्धि से भी किसी देहधारी में फंसे हुए हैं, ये मेरी पत्नी है, ये मेरा पति, बच्चा, ये भी काम विकार है, काम विकार है ये। बोलते ना ये मेरा बच्चा, उससे लगाव है, उसके देह से लगाव है, आत्मा से लगाव, आत्मा के चरित्र को जागृत करना होता है, देह से लगाव, देह में फंसना होता है। रात दिन का फर्क है, बच्चे फील करते बरोबर हम क्या बन गए थे, जब जैसे जैसे निकलते, आज देखिए सब कुछ अच्छा लगता है, जब डिटैच हो गए सब अच्छा लग रहा है, लेकिन पहले फंसे हुए थे तो दुखी दुख था, आज कोई दुख नहीं, क्योंकि समय जैसे ही समय होता तुरंत डिटैच पर, जैसे सेवा है सब के साथ लेकर चलना, मतलब ये हम लोगों को बाबा बना दिया है कि कब कैसे कब छोड़ना है, क्या पकड़ना है। तो बाबा आप समान बनाते हैं। मूल बात है देही अभिमानी बनना। देही अभिमानी बनकर विचार करना होता है कि आज हमको फलाने प्राइम मिनिस्टर को जाकर समझाना है, देही अभिमानी बनकर किसी को समझाना। बहुत बच्चे बोलते बाबा हम लोग तो गरीब हैं, हम लोग तो उतना पढ़े लिखे नहीं है, बाबा उनको हम कैसे समझाएंगे। लेकिन बाबा कहता देही अभिमानी बनकर समझाओ, ये स्टेज ऊपर हो जाएगी तुम्हारी, वो नीचे हो जाएंगे। तो उनको दृष्टि दो तो साक्षात्कार भी हो सकता है। ब्रह्मा बाबा क्या करते थे, ये गो, गोबर का उपले बनाते थे और बोलते थे ऐसे ही मैं भेजो, वीआईपी है तो क्या हुआ। और आते थे तो वो देखते थे श्री कृष्ण सोने के गोले से खेल रहे हैं, तो हुआ ना साक्षात्कार। और वो गिर पड़ता था कि वाह कृष्ण का साक्षात्कार हो गया। तो तुम दृष्टि दे सकते हो, अगर देही अभिमानी होकर रहो तो तुम्हारी बैटरी भी भरती जाएगी। देही अभिमानी होकर बैठे, अपने को आत्मा समझकर बाप से योग लगाएं तो बैटरी भर सकती है। इस बात को गरीब झट अपनी बैटरी भर सकते हैं, क्योंकि बाप को बहुत याद करते हैं ना, 24 घंटे बाबा आज ऐसे करना बाबा, कुछ भी ध्यान ना रहे कि क्या होगा नहीं होगा, बाबा से बढ़कर कौन जान सकता है कि सही क्या है गलत क्या है। तो ज्ञान भल अच्छा है, योग कम है तो बैटरी भर ना सके, क्योंकि देह का अहंकार बहुत रहता है। बाबा कहता ज्ञान बहुत है, ज्ञान बहुत वाले को क्या कहा जाता है? उद्धव। उद्धव ने बोलता है क्या बाबा? कल बाबा, कल भी बाबा बोला ना, गोप गोपियां बनो, अतीन्द्रिय सुख पाना है तो गोप गोपियां, नॉलेज कम हो लेकिन हम अब उनके प्यार में मगन हो जाएं। तो योग कुछ भी नहीं, इसीलिए ज्ञान का बाण में जौहर नहीं भरता है। तलवार में जौहर होता है तभी तो किसी का सिर कटा जाता है। अब रेतते रहेंगे तब कटेगा तो कितना तकलीफ देगा। और झांसी की रानी के देखते थे कितना लगता था जैसे कि स्पीड में सबको काटते हुए आगे निकल जाती थी। तलवार में जौहर था।
महाराणा प्रताप प्रताप का जो था, गुरु नानक सिंह का था तलवार में। तो ये सब कौन है? इसी कुल की आत्मा है ना। तो अभी से ही ज्ञान का जौहर भरना है। हम सोच रहे हैं हम बहुत ज्ञान सुना ले रहे हैं, बिल्कुल नहीं। हमारे ज्ञान से कितनों का सिर कट रहा है, मतलब विकारी सिर, तब कहेंगे जौहर है। तो तलवार दस रुपया का भी होता है, तो तलवार पचास रुपये का भी होता है। गुरु गोविंद सिंह जी की तलवार का गायन है ना, इसमें हिंसा की बात नहीं है। यहाँ हिंसा की बात है, जैसे उस तलवार से आप हिंसा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ ज्ञान का तलवार जो है उसमें हिंसा है नहीं है। तो देवताएँ होते हैं डबल अहिंसा, मन से भी हिंसा नहीं और तन से भी हिंसा, हिंसा नहीं। तो आज भारत ऐसा, कल भारत ऐसा बनेगा, ये दृढ़ निश्चय रखना। और भारत कैसा है? शिवालय। और कल भारत कैसा बन जाएगा? वैसे आज है वैश्यालय और कल बन जाएगा शिवालय। तो बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। कल हम रावण राज्य में थे तो नाक में दम था, था कि नहीं? कितना तरह का मतलब सोच था। तो आज हम परम पिता परमात्मा के साथ रहे हुए हैं, कितना हल्का फील होता है। पूरे परिवार को भी लेकर चल रहे हैं, हल्का डिटैच भी है और सेवा भी हो रही है बहुत अच्छे से। तो जितना आप डिटैच रहेंगे उतना सेवा होगा, नहीं तो आप फंसे रह जाएँगे। तो अब तुम ईश्वरीय परिवार के हो, सतयुग में तुम होगे दैवी परिवार के। अब स्वयं भगवान हमको पढ़ा रहे हैं, हमको कितना प्यार मिलता है ना भगवान का, मिलता है कि नहीं भगवान का प्यार? जब भी कोई भी नहीं रहता है लेकिन बाबा को याद करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो आधा कल्प रावण का प्यार मिलने से तुम क्या बन गए थे? क्या बन गए थे? बंदर। आज बाबा बोल रहे हैं बंदर बन गए थे। तो अब बेहद का बाप का प्यार में बनने से, मिलने से क्या बन रहे हो? मंदिर के लायक देवी देवता बन जाते हो। तो पांच हजार वर्ष की बात है, पांच हजार साल में क्या क्या हो गया? कहाँ देवी देवता बने हुए थे और कहाँ बंदर बन गए। तो उन्होंने लाखों वर्ष लगा दिए। यह भी तुम्हारे जैसा पुजारी था। कौन? ब्रह्मा बाबा। सबसे लास्ट नंबर झाड़ में खड़ा था, मतलब जो पेड़ था ना उसका लास्ट पत्ती जो था ना वो ब्रह्मा बाबा। और धीरे धीरे डाली ऐसी डाली होते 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 अब बीज रूप में आ, आ गया, संपूर्ण बन गया ना। संपन्न और संपूर्ण बनना मतलब बीज के नजदीक आ जाना। तो एकदम ऊंचा में सबसे एक पत्ता था जो हिल रहा था, और वो धीरे धीरे बीज डालियों से होते हुए, हर एक डाली से गुजरते हुए, हर धर्म से गुजरते हुए नीचे बीज में आ गया, संपूर्ण बन गया।
सतयुग में तुमको कितना अथाह धन था, फिर जो मंदिर बनाए उसमें इतना अथाह धन लगाया था जिसको आकर लूटा गया। मंदिर तो और भी होंगे ना, एक ही मंदिर का केवल उदाहरण दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे मंदिर होंगे। प्रजा के भी मंदिर होंगे, प्रजा तो और ही साहूकार होती है, होती है ना। आज प्रजा से ही ना पैसा लिया जाता है, तो इतना बड़ा बड़ा कार्य सरकार करती है। तो बाबा कहता है प्रजा भी कम साहूकार नहीं होती, बहुत होती है। प्रजा से राजा लोग कर्जा उठाते हैं। यह बहुत गंदी दुनिया है, सबसे गंदा मुल्क कोलकाता है। कलकत्ता सबसे गंदा मुल्क बाबा बोलता है, वहाँ है। इनको चेंज करने की तुम बच्चों की मेहनत करनी है, तुम बच्चों को मेहनत करनी, कलकत्ता को चेंज करने के लिए मेहनत करनी है। जो करेगा सो पाएगा। दे अभिमान आया तो गिरा। मन मना भाव का अर्थ नहीं समझते हैं लोग। मन को ही शुद्ध पवित्र करना होता है, मन को ही परमात्मा की याद में लगाना रहता है। मन भाग जाता है, मन भाग जाता है, नहीं, मन को भागने का आदत पड़ा हुआ है, उसका दोष नहीं है, उसको बड़े प्यार से रखें तो सब अच्छा हो जाएगा। तो बाबा कहता मन मना भाव का अर्थ भी नहीं समझते, सिर्फ श्लोक को कंठ कर लेते हैं। श्लोक को कंठ कर लिए और उसको समझाने दे रहे हैं। ज्ञान तो उन, उनमें हो न सके सिवाय तुम ब्राह्मणों के। अगर ज्ञान होता तो आज ये कलयुग में नहीं बदलता। तो कोई मठ पंथ वाला देवता बन ना सके। प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां ब्राह्मण बनने बिगर देवता कैसे बन सकेगी? देवता नहीं बन सकते हैं बिना ब्रह्मा कुमार कुमारी, क्योंकि ब्रह्मा द्वारा ही भाग्य बांटा जाता है, इसलिए ब्रह्मा कुमार कुमारी बनना जरूरी है। जो कल्प पहले बने हैं वही बनेंगे। तो ब्रह्मा कुमार कुमारियां कौन? जो ब्रह्मा के आचरण को अपना ले, हर तरह के आचरण को अपना ले। तो टाइम तो लगता है अपनाने में, लेकिन अगर हम कदम बढ़ा रहे हैं तो पूरा अपनाएंगे जरूर। तो झाड़ बड़ा हो गया फिर वृद्धि को पाता रहेगा। अगर झाड़ बड़ा हो गया तो पत्ता निकलता ही चला जाएगा। शुरुआत में बहुत ध्यान देते हैं कि दो पत्ता निकला, चार पत्ता निकला, आज एक फूल निकला, आज एक फल तैयार हो रहा है। शुरुआत में जब बहुत सारा कौन झड़ रहा नहीं झड़ रहा पता पड़ता है, लेकिन फल लगा हुआ है। तो बाबा कहता है कि जब वृद्धि को पा लेगा ना तो वृद्धि होता चला जाएगा, फिर उसमें मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चींटी मार्ग से विहंग मार्ग हो जाएगा। चींटी मार्ग से विहंग मार्ग मतलब पहले एक दो आत्मा को ज्ञान सुनाते थे और अब एक साथ पचास, पच्चीस, सौ को लोगों को ज्ञान दे रहे हैं। तो बाप समझाते, मीठे बच्चों बाप को याद करो, स्वदर्शन चक्र फिराओ कि मेरा स्थिति क्या रहा।
तुम्हारी बुद्धि में सारा चौरासी का चक्र है। तुम्हारी बुद्धि में सारा चौरासी का चक्र है। तुम ब्राह्मण ही फिर देवता और क्षत्रिय घराने के बनते हो। तुम ब्राह्मण ही देवता और फिर क्षत्रिय घराने के मतलब देवता बनते बनते अगर फेल हो गए तो क्षत्रिय घराने में तो ज़रूर जाएँगे। तो इसीलिए बाबा कहता देवता क्षत्रिय तुम ही बनते हो। तो हम कौन से कुल में जाने वाले हैं, देवता या क्षत्रिय? देवता कुल में जाने वाले। तो सूर्यवंशी चंद्रवंशी का भी अर्थ कोई नहीं समझते। जैसे अभी बोला जा रहा था ना कि वहाँ सेवा होगा चंद्रपुरा में तो वो भाई बोले ना कि चलिए पूरा है ना चंद्रलोक बनाएँगे यहाँ को। तो बोले कि नहीं भाई जी, चंद्रलोक तो नहीं बनाना, हम लोगों को सूर्यलोक, भले चंद्रपुरा नाम है लेकिन हम लोगों को सूर्यलोक बनाना है। चंद्रलोक बनेगा वो बाद में देखा जाएगा, अभी तो हम लोग को सूर्यलोक बनाना है। तो मेहनत करके समझाया जाता है, फिर भी नहीं समझते तो समझा जाता अभी इनका समय नहीं है, अभी इसलिए ये नहीं समझ रहे हैं। फिर भी आते हैं, समझते ब्रह्मा कुमारियों का बाहर में नाम ऐसा है। पहले क्या होता था, तो बाबा कहता है ब्रह्मा कुमारियों का जैसे नाम बदनाम था शुरुआत में कि ब्रह्मा कुमारियां ऐसे करती हैं, ब्रह्मा कुमारियां ऐसे करती हैं, तो अंदर जाकर देखते तो कहते ये तो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, पता पड़ता है। तो यह तो मनुष्य मात्र के कैरेक्टर सुधारती हैं, ये कुछ नहीं करती, इनका तो खुला किताब है। अटल बिहारी वाजपेयी भी बोले थे कि इनका तो जीवन खुला किताब है। देवताओं का कैरेक्टर देखो कैसा है, संपूर्ण निर्विकारी है ना। तो बाप कहते बच्चे काम महाशत्रु, पहले सबसे पहले तो इसी से मुक्त होना, काम विकार से मुक्त होना है। इन पांच भूतों के कारण ही तुम्हारा कैरेक्टर बिगड़ा हुआ है। यही पांच भूत, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, अगर इस पांचों का द्वार बंद कर देना तो आप सब चीज से बाहर निकल जाएंगे। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, यही नरक का द्वार है ना। तो जिस समय समझाते उस समय तो अच्छा बन जाते हैं, बाहर जाने से फिर भूल जाते हैं। अब यहाँ पर तो सोचते हैं कि नहीं काम विकार बहुत महान शत्रु है, क्रोध महाशत्रु है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये जो पांच विकार है इसको छोड़ना। फिर बाहर जाते हैं तो फिर वैसा ही बन जाते हैं। तब कहते हैं सौ सौ श्रृंगार करें डॉट डॉट, मतलब गधा का मिसाल बाबा देते हैं कि गधा को सौ श्रृंगार कर दो, लेकिन बाहर जाएगा तो धूल मिट्टी में बिना लोटे वो रह ही नहीं सकता है। तो उसी तरह बहुत ऐसे भाई बहनों को क्या किए, ज्ञान दिए, और जब गए तो दो तीन महीना ठीक रहे, उसके तीसरा चौथा महीना में ना पूरा विकार में डूब गए और फिर परिस्थिति बढ़ गया। देखिए परिस्थिति उसमें भी बढ़ता है, लेकिन वो परिस्थिति चुकतू होते चला जाता है। लेकिन बच्चे क्या समझते हैं ना कि कहाँ ठीक हो रहा है, कहाँ अच्छा बीज बोए या तुरंत फल दे देगा क्या? आपको पानी डालते रहना होगा, आपको खाद डालते रहना होगा। तो यह बाबा गाली नहीं देते हैं, सौ सौ श्रृंगार करे, डॉट डॉट गाली नहीं दे रहे हैं आपको, आपको गधा नहीं बोल रहे हैं।
समझाते हैं कि ऐसा मत बनो, <laughs> ऐसा मत बनो। दैवी चलन रखो, क्रोध में आकर भौंकते क्यों हो? स्वर्ग में क्रोध होता नहीं। बाप कुछ भी सामने समझाते हैं, कोई कभी भी गुस्सा नहीं आता था। बाप कुछ भी सामने में समझाते थे, कभी भी गुस्सा नहीं आता था। बाबा सब रिफाइन करके समझाते हैं। बाबा के जो भी समझाएं, हम लोगों को गुस्सा नहीं करना है। बोलते ना कभी कि बाबा तुम डांटो चाहे फटकारो, रखो चाहे ठुकराओ, लेकिन हम तो यहीं रहेंगे, बाबा आपके पास रहेंगे। तो ड्रामा कायदे अनुसार चलता रहता है, ड्रामा में कोई भूल नहीं है। अनादि अविनाशी बना हुआ ड्रामा है। जो एक्ट अच्छी चलती है, फिर पाँच हजार वर्ष के बाद होगी। कह, कई कहते हैं कि यह पहाड़ी टूटी फिर कैसे बनेगी बाबा? अच्छा, इसमें क्या फंसना, पहाड़ कैसे टूटेगा, कैसे बनेगा, इसमें क्या फंसना, दिमाग लगाना, पुरुषार्थ करो ना अपना, वो सब बाबा संभालेगा। नाटक देखो, महल टूटे फिर नाटक रिपीट होगा तो फिर वही महल बन जाएंगे। यह हूबहू रिपीट होता रहता है। समझने का भी ब्रेन चाहिए ना, अभी वो बुद्धि बना ही नहीं है जो बाबा एक्यूरेट हम लोगों को समझ में आ जाए। इसलिए चुपचाप क्या करना, जो बाबा बोले हाँ जी हाँ बाबा। कोई की बुद्धि में बैठना बड़ा मुश्किल होता है। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी है ना, राम राज्य में इन देवी देवताओं का राज्य था, उन्हों की पूजा होती थी। बाप ने समझाया तुम्हें पूजे और तुम ही पुजारी बन जाते हो। हम सो का अर्थ भी बच्चों को समझाया गया है, हम सो का अर्थ आत्मा पर लगाया जा रहा है। तो हम सो देवता, हम सो क्षत्रिय, हम सो वैश्य, हम सो शूद्र। अब शूद्र से फिर फिर ब्राह्मण बन गए। तो बाजोली का खेल है ऊपर और नीचे करने का, बाजोली का खेल है। इनको अच्छी तरह समझना है और समझाने की भी कोशिश करनी है, दूसरों को भी समझाना है। खुद समझ गए, हम समझ गए ना, बस काफी है। ऐसा नहीं दूसरों को भी समझाना जो उलझे हुए हैं। बाबा ऐसे नहीं कहते धंधा छोड़ो, नहीं, सिर्फ सतो प्रधान बनना है। हिस्ट्री ज्योग्राफी का राज समझ कर समझाओ। मूल बात है मन मना भाव, मन में ही विकार आया ना, तब बुद्धि उसके अनुसार बुद्धि भी निर्णय देने लगी। बुद्धि को तो रोज ज्ञान सुनाकर उसको शुद्ध कर रहे हैं, तो मन में भी अच्छे विचार लाकर, अच्छे भाव लाकर शुद्ध करना है। तो अपने को आत्मा समझकर बाप को याद करो, सतो प्रधान बनोगे। याद की यात्रा है नंबर वन। बाप कहते मैं सभी बच्चों को साथ ले जाऊंगा, सभी बच्चों को। तो जब जाना ही है बाबा के साथ तो क्यों ना हम अच्छा करके जाएं, चिंता क्यों करें कल का। तो सतयुग में कितने थोड़े मनुष्य हैं, कलयुग में इतने ढेर मनुष्य हैं। कलयुग में तो ढेर मनुष्य हो गए और सतयुग में नौ लाख शुरुआत में होंगे। कौन सबको वापस ले जाएगा बताओ? इतनी साढ़े आठ, लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ आत्माओं को कौन ले जाएगा?
बाबा ले जाएगा। इसीलिए उनको कहा जाता है महाकाल। काल ले जाता है कुछ एक आत्माओं को, अब महाकाल सारी आत्माओं को ले जाने आया है। तो इतने सारे जंगल की सफ़ाई किसने की? पूरा कलयुग हो गया जंगल, तो कौन सफ़ाई कर रहा है? शिव बाबा कर रहा है। बागवान, खेवैया बाप को ही कहती हैं, वही दुख से छुड़ाकर उस पार ले जाती हैं। पढ़ाई कितनी मीठी लगती है, मीठी लगती है पढ़ाई, मीठा लगता है ना, हल्का भी कर देता है, नॉलेजफुल भी बना देता है, पुरुषार्थ भी करवाता है। क्योंकि knowledge is source of income है। तो तुमको कारून का खजाना मिलता है ना, कुबेर का खजाना सुने हैं ना, तो बस वही खजाना हम लोगों को मिल रहा है। भक्ति में कुछ नहीं मिलता है। यहाँ पाँव पड़ने की बात नहीं है, यहाँ पैर छुओ, यहाँ पैर सर झुकाओ, यहाँ वो बात नहीं है। वह तो गुरु के आगे जाते हैं तो इससे बाप छुड़वा देते हैं। ऐसे बाप को याद करना चाहिए, वह हमारा बाप है। यह समझ लिया ना सबने, शिव बाबा बाप है कि लौकिक बाप के पास जाएँगे और, और सब बाबाओं के पास जाएँगे। <laughs> तो बाबा से वर्षा फिर जरूर मिलता है, वह खुशी रहती है। लिखती हम साहूकार के पास गए तो लज्जा आती थी, बाबा हम गरीब हैं ना, बच्चे बोले बाबा से। तो बाबा कहते गरीब हो और ही अच्छा है, गरीब हो और ही अच्छा है। साहूकार होते हैं तो यहाँ आते ही नहीं, देखो जो गरीब है यहाँ आ गए बाबा के पास। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सारे, सदा इसी खुशी व नशे में रहो कि हम ईश्वरीय परिवार के हैं, स्वयं भगवान हमें पढ़ा रहे हैं, उनका प्यार हमें मिल रहा है, जिस प्यार से हम देवता बन रहे हैं। कितना नशा होना चाहिए। हम बने बनाए ड्रामा को एक्यूरेट समझना है, इस बने बनाए ड्रामा को एक्यूरेट समझना है, इसमें कोई भूल हो ही नहीं सकती है। जैसे जैसे बोलते हैं ना कि बाबा हमसे गलती हो गया, गलती भी ड्रामा में नूंधा हुआ था, तो इसलिए बाबा कहता है इसमें कोई भूल हो ही नहीं सकती, गलती से ही कुछ विशेष होने वाला है। तो जो एक्ट हुई फिर से रिपीट होगी। तो संतुष्ट हैं सभी अपने पुराने जीवन से भी, है ना संतुष्ट? बहुत कुछ सीखने को मिला पुराना जीवन से और अब और आगे बढ़ जाना है। तो इस बात को अच्छे दिमाग से समझ कर चलो तो कभी गुस्सा नहीं आएगा। वो ऐसा क्यों किया, वो ऐसा क्यों किया, गुस्सा नहीं। जैसे पुराने जीवन में बहुत बच्चे घुसते हैं ना, उसने मेरे साथ बहुत बुरा किया, अरे मेरे अंदर कितना बुराई था इसलिए बुरा हो रहा था, बुरा कुछ भी नहीं था, कोई भी बुरा नहीं था।
आज का वरदान है तूफान को तोहफा समझ सहज क्रॉस करने वाले संपूर्ण और संपन्न भव। संपूर्ण और संपन्न भव। जब सभी का लक्ष्य संपूर्ण और संपन्न बनने का है तो छोटी छोटी बातों में घबराओ नहीं। क्या होगा कल, मतलब कोई आत्मा बोल रही थी नहीं, उनको लेकर चलेंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे, उनको लेकर ही चलिए बड़ी बड़ों को। तो बाबा कल क्या बोला कि अगर तुम अच्छा कर्म कर रहे हो, श्रीमत के अनुसार कर रहे हो, तो नुकसान को भी हम फायदे में बदल देंगे। कल की मुरली में थी ना, तो बाबा आज बोल रहा है कि छोटी छोटी बातों में घबराओ नहीं, मूर्ति बन रहे हो तो कुछ हैमर तो लगेंगे ना, कुछ थोड़ा सा डांट ही मिल जाएगा, क्या बड़ी बात है, डांट खा लेंगे, नर्म हो जाएंगे। तो जो जितना आगे होता है ना, उसको तूफान भी सबसे ज्यादा क्रॉस करने पड़ते हैं। तो आएगा तो तूफान जरूर, और डर के कदम ही पीछे कर लिए, ये सही है नहीं है ना सही? लेकिन वो तूफान उन्हों को तूफान नहीं लगता, तोहफा हो जाता है और तोहफा बनता है। अगर नजरिया बदल देना तो तूफान तोहफा नजर आएगा। यह तूफान भी अनुभवी बनने की गिफ्ट बन जाती है। इसीलिए विघ्नों को welcome करो, और अच्छा है विघ्न आ रहा, बहुत अच्छा है। अनुभवी बनते आगे बढ़ते चले जाओगे, अनुभवी बनकर आगे बढ़ते चले जाओगे। स्लोगन है, अलबेलेपन को केवल समाप्त करो। अलबेलापन क्या है? हम तो बहुत ज्ञानी बन गए, लेकिन ये विघ्न हमको छोड़ता नहीं, ये अलबेलापन है। विघ्न आपको नहीं छोड़ा क्योंकि आप ज्ञानी तो बन गए हैं, लेकिन योगी नहीं बने हैं, धारणा युक्त नहीं, धारण नहीं किए ज्ञान को, बस मुख तक ज्ञान है, इसीलिए ये विघ्न। तो अलबेलेपन को समाप्त करना है तो पहले स्वचिंतन में रहो कि मेरे द्वारा क्या-क्या मिस्टेक हो रहा है, तो स्व की चेकिंग करो। क्या करना है, किसकी चेकिंग करनी है? अपने आप की चेकिंग। तो आगे बढ़ेंगे कि पीछे जाएंगे? आगे बढ़ते चले जाएंगे। अभी तक कौन कौन पीछे गया है? ज्ञान में कोई पीछे गया है क्या? आगे बढ़ रहे हैं ना। तो बस ये चेक कीजिए, अपनी गलतियों को देखिए, कहाँ गलती हो रहा है। सिर्फ बाप समान, मैं आत्मा हूँ, मरने का डर खत्म है ना। मैं आत्मा हूँ, बाबा का सबसे मीठा प्यारा बच्चा हूँ, परम धाम में मेरी स्थिति बाबा के एकदम नजदीक की है, तो हम सबसे ऊंचा हो गए। सतयुग में हम देवी देवता बन रहे हैं, लक्ष्मी नारायण बन रहे हैं, मेरी स्थिति बहुत ऊंची हो गई। तो हर रूप से अपने आप को श्रेष्ठ पांच स्वरूप समाया रहे हमारे अंदर। ओम शांति।